आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Parasite with green leaves, an epiphyte with green roots and an epiphyte with green leaves respectively along the following set of plants. मतलब यहाँ तीन कंडीशन दिया गया है। एक है पहला जो पैरासाइटिक है और उसके बाद लेकिन पैरासाइटिक होते हुए भी उनके जो है ग्रीन लीव्स हैं। नेक्स्ट बोला गया है कि ग्रीन रूट्स वाले प्लांट जो epiphyte है और ग्रीन रूट्स भी प्रेजेंट है, ग्रीन रूट epiphyte. Epiphyte मतलब ऐसे प्लांट्स जो कि एक होस्ट प्लांट के ऊपर ग्रो करते हैं, उन लोगों को क्या कहा जाता है, उनको epiphyte कहा जाता है। नेक्स्ट है green leaves, green, green leaves with epiphyte, मतलब जो प्लांट है वो ग्रीन होने के साथ साथ, ग्रीन लीफ होने के साथ साथ वो epiphyte भी है, मतलब होस्ट के ऊपर इन्वेड कर रहा है। तो चलिए देखते हैं एक एक करके कौन सा ऑप्शन जो है करेक्ट है। तो पहला है वेंडा। तो वेंडा एक ऐसा प्लांट है जो कि क्या करता है, जो कि एक epiphyte है और epiphyte होने के कारण ये क्या करता है, ये ग्रो करता है अपने होस्ट प्लांट पे। लेकिन अगर हम देखा जाए तो ये वेंडा जो है इनमें ग्रीन कलर के लीव्स जो है वो प्रेजेंट रहते हैं, माने ये फोटोसिंथेसिस भी होता है। नेक्स्ट है टीनियोफाइलम। तो टीनियोफाइलम एक ऐसा प्लांट है जो कि क्या शो करता है, जो कि रिबन लाइक रूट शो करता है, रिबन लाइक रूट। और इनमें क्या होता है कि जो फोटो रिबन लाइक रूट होने के कारण ये जो रूट होता है वो ग्रीन कलर के भी होते हैं, जो कि फोटोसिंथेसिस भी होते हैं या फिर फोटोसिंथेटिक होते हैं, यानी यहाँ से ये लोग फोटोसिंथेसिस कर पाते हैं। और ये भी एक काइंड ऑफ epiphyte ही है जो कि होस्ट के ऊपर ग्रो करता है। यानी हमारा जो सेकंड ऑप्शन है ग्रीन रूट epiphyte, उसमें हम लोग लिख सकते हैं टीनियोफाइलम को, और वेंडा को हम लोग डाल सकते हैं जो हमारा epiphyte विद ग्रीन लीफ है। तो यहाँ पे हम लोग वेंडा का वी लिख सकते हैं और ग्रीन रूट की जगह यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे जो टीनिया है उसका टी। नेक्स्ट देखते हैं स्ट्रैग्रा या फिर स्ट्रिगा। तो स्ट्रिगा क्या है, ये एक ऐसा प्लांट है जो कि क्या, जो कि जाना जाता है विच वीड के नाम से। विच वीड यानी कि ये क्या करते हैं, ये एक पैरासाइटिक प्लांट है जो कि होस्ट से न्यूट्रिएंट्स जो है वो गैदर करते हैं। तो ये यहाँ पे हम लोग पैरासाइट की जगह स्ट्रिगा को लिख सकते हैं। नेक्स्ट है विस्कम। तो विस्कम एक ऐसा प्लांट है जो कि क्या है, एक ऑब्लिगेट पैरासाइट है, मतलब ये अपना न्यूट्रिएंट्स जो है होस्ट से लेते हैं, लेकिन पूरी तरीके से हर न्यूट्रिएंट नहीं रहता है, जो कि वो सारे न्यूट्रिएंट्स लेता है जो कि सिर्फ उन लोगों को ज़रूरत होता है।
तो विस्कम जो है ये एक काइंड ऑफ पैरासाइटिक हो गया। नेक्स्ट है टीनियोफाइलम, जैसा कि हम लोग ने अभी अभी डिस्कस किया कि टीनियोफाइलम जो है ये एक epiphyte है जिसके रूट्स जो है वो ग्रीन है, यानी ये हमारे सेकंड से मैच करता है। और वैंडा जो है ये भी हम लोगों ने डिस्कस किया कि इनके रूट्स जो है वो एपिफाइटिक है और वहां से ये लोग फोटोसिंथेसिस भी करते हैं, यानी सेकंड ऑप्शन जो है ये हमारे बिल्कुल मैच करता है क्वेश्चन से। नेक्स्ट है एविस्निया। तो एविस्निया जो है ये एक ऐसा प्लांट है जो कि मैनग्रोव कहा जाता है, यानी ये सॉल्ट वाटर में क्या करते हैं, इन्वेड कर सकते हैं या फिर अपना लिव कर सकते हैं। नेक्स्ट है रेफ्लेशिया। तो इनका जो है लार्जेस्ट फ्लावर के नाम से जाना जाता है और ये एक पैरासाइटिक प्लांट है। नेक्स्ट है वेंडा जो कि हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है, और यहाँ पे भी है स्ट्रिगा और टीनियोफाइलम और लास्ट में कस्कटा। तो कस्कटा जो है ये एक ऐसा प्लांट है जो कि फिर से पैरासाइट है, यानी हमारा correct option according to the question क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन, और उसको हम लोग टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।